हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का shubham classes के इस नए वीडियो में। मैं संजीव सर। स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम आपके बहुविकल्पीय प्रश्नों के महासंग्राम का रिमेनिंग पार्ट कंटिन्यू करने वाले हैं। यानी इसमें कुछ क्वेश्चन जो है बच गए थे, उन सभी क्वेश्चनों को अब हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जितने बच्चे वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहेगा। वीडियो को कहीं पर भी एक सेकंड के लिए स्किप मत करना, क्योंकि आप सबको पता चल चुका है कि आपके जो हाफ ईयरली के एग्जाम होने वाले हैं उसमें 20 MCQ question आने वाले हैं, ठीक है। और ये MCQ question यानी कि जो आपके बहुविकल्पीय प्रश्नों का महासंग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आपके टोटल चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर फाइव तक सभी चैप्टर के MCQ question इसमें सम्मिलित किए गए हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं, कुछ क्वेश्चन हो चुके थे, कहाँ तक हो चुके थे इस क्वेश्चन इसमें बाईस बीस बाईस क्वेश्चन इसमें हम करवा चुके थे आपको, ये हो चुका था ना, ये भी हो चुका है, ये क्वेश्चन भी हो गया है, ये भी हो चुका है। तो देखते हैं, सीधे आते हैं बीस बाईस नंबर पर, ठीक है। ये क्वेश्चन भी हो गया है बच्चों, ये भी हो गया है, ये भी हो गया है, ये भी, ये भी, ठीक है, ये हो चुका है, ये भी हो गया है, ये भी हो गया है, ये भी हो गया है और ये भी हो गया है। इसका आंसर 800 जूल था, मुझे याद है। चलिए यहाँ से देखते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ से नहीं हुए हैं, तो यहाँ से देखते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, तांबे का एक तार, तांबे का एक तार, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये हमारा कोई तांबे का एक तार है, ठीक, जिसके अनुप्रस्थ काट यानी कि क्षेत्रफल दिया हुआ, यानी कि दिया हुआ हमको ए इक्वल टू दो गुणे टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर स्क्वायर, ये चीज हमको दिया हुआ है, ठीक है। आगे इसमें तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही, तार में प्रवाहित धारा घनत्व, तो धारा घनत्व J बराबर क्या फार्मूला होता है, I बटे ए, आई बटे ए, आई का मान तीन दशमलव दो, ए का मान दो गुणे दस घात माइनस छः, ठीक है, दो एक के दो और ये कट जाएगा, एक दशमलव छः आएगा, ठीक है। टेन की पावर माइनस छः ऊपर जाएगा तो एक दशमलव छः गुणे टेन की पावर सिक्स, ठीक है, ampere per metre square, ampere per metre square. ऐसा है ऑप्शन में कहीं? ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी। तो बताओ सभी लोग, समझ में आई इतनी बात? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। यहां पे दिया गया है, दिए गए परिपथ में बिंदु P व Q के बीच में कुल, ठीक है, ये रहा आपका P, ये रहा आपका Q, कुल प्रतिरोध कितना होगा। तो P व Q के बीच में ये दो प्रतिरोध आपके लगे हुए हैं R R ओम के, वो भी समांतर क्रम में। तो समांतर क्रम में प्रतिरोध क्या होता है, R equal to R one R two बटे R one plus R two. R one R two दोनों आपके आर आर हैं, तो रिजल्टेंट हम निकाल लेते हैं या इसको आर डैश मान लेते हैं। तो R dash equal to R square upon two R, तो एक आर से एक आर कैंसिल हो गया, आया कितना आर बटे दो, यानी ऑप्शन नंबर आपका वन सही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ करेक्ट हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five. Question number twenty five क्या कह रहा है, समांतर क्रम में 10 ओम के दो प्रतिरोध का तुल्य प्रतिरोध है। तो समांतर क्रम, अभी अभी आपने देखा समांतर क्रम में अगर प्रतिरोध आपके बराबर हैं तो सीधे सीधे हाफ हो जाता है, तो कितना हो जाएगा तुल्य, पांच ओम, पांच ओम। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 26। जी हाँ बच्चों, आज की क्लास जो है आपको डेली क्लासेस लाइव मिलती थी, लेकिन आज की क्लास लाइव आपको नहीं मिली है क्योंकि हम इस वक्त जो है वाराणसी में है नहीं, इसी वजह से क्लास आपको लाइव नहीं मिली है। ठीक है, नहीं तो डेली अब क्लास आपकी लाइव ही रहेगी अगर हम रहेंगे तो। दो प्रतिरोध आर तथा टू आर एक विद्युत परिपथ में समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। आर तथा टू आर में उत्पन्न ऊष्मीय ऊर्जा का अनुपात होगा, तो इसमें उत्पन्न ऊष्मीय ऊर्जा का अनुपात कितना होगा बच्चों, इसको जब सॉल्व करोगे, ठीक है, H इक्वल टू होता है आई स्क्वायर आर टी। ठीक है, तो H one equal to क्या हो जाएगा, I square R one T, समय सभी के लिए सेम रहेगा, तो यानी कि एच वन अनुपात एच टू। ठीक है, इस, इसको जब सॉल्व करोगे तो आपका आएगा बच्चों दो अनुपाते एक। ठीक है, क्या आएगा, दो अनुपाते एक। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही है। फार्मूला H इक्वल टू क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ये जुड़े कैसे हैं? समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। अगर ये सीरीज में होते तो क्या हो जाता, तब आपका ऑप्शन नंबर वन सही होता है, लेकिन सीरीज में जुड़ने की वजह से क्या हो गया, ऑप्शन नंबर टू के यहाँ करेक्ट हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number twenty seven. Question number twenty seven है, एक बैटरी जिसका विद्युत वाहक बल पांच वोल्ट तथा आंतरिक प्रतिरोध दो ओम है, एक बाह्य परिपथ से जुड़ी हुई है। यदि परिपथ में धारा इतने
दोस्तों अगर आप क्लास इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट हो या फिर इस साल ट्वेल्थ पास आउट किया और आपका सपना है 2022 नीट एग्जाम को क्रैक करना, तो आप सभी के लिए मेरे पास एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। इंडिया के नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी पर 17 सितंबर और 15 सितंबर से बहुत ही स्पेशल बैचेस शुरू हो रहा है, जिसमें आपको इंडिया के वो टीचर पढ़ाएंगे जिनके पढ़ाए हुए बहुत सारे स्टूडेंट नीट में टॉप रैंक ला चुके हैं। ये बैच स्टार्ट हो रहा है पंद्रह सितंबर से, AIIMS ranker batch, Samrat batch, Medhavi batch और सत्रह सितंबर से भी NEET dream team batch, scholar batch and Sakar batch. अगर आप चाहते हो कि आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ाएं, आपको टेस्ट सीरीज मिले, क्विजेस मिले और आपका स्ट्रक्चर कोर्स में सिलेबस कंप्लीट कराया जाए, तो ये बैच आपके लिए। जितने भी स्टूडेंट नीट को लेकर सीरियस है कि 2022 में उन्हें अच्छे कॉलेज में एडमिशन पाना है, तो ये बैच आपके लिए। डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हो। और अगर आप स्क्रीन पर जो कोड दिख रहा है SHUBHAMUP10, ये कोड यूज करोगे तो आपको टोटल फीस से टेन परसेंट डिस्काउंट तुरंत देखने को मिलेगा। तो जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप भी नीट एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आज ही इस बैच में जुड़कर अपनी तैयारी शुरू करें।
एम्पियर की बह रही हो, यानी कि 0.4 एम्पियर, तो बैटरी का टर्मिनल वोल्टता कितना होगा, यानी कि आपसे V पूछ रहा है। E इक्वल टू दिया हुआ है पांच, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर बराबर दिया है दो ओम, दो ओम, ठीक है। और क्या चीज दिया हुआ है इसमें आपका, टर्मिनल विभवांतर पूछ रहा है, एक बाहरी प्रतिरोध से जुड़ा हुआ। हाँ, परिपथ में आपको धारा आई का मान दे दिया 0.4। तो सबसे पहले आप क्या फार्मूला जानते हैं, E is equal to V plus I R, V plus I R, ये आपका फार्मूला है। इसी फार्मूले में आप रख दो, आपको पूरा खटाक से आंसर। तो V is equal to क्या हो गया, E माइनस आई आर. इसमें रखो और देखो, सॉल्व करो, इसमें से कौन सा आंसर सही हो रहा, बोलो। चार दशमलव दो वोल्ट, यानी कि option number four is right. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी चालक में, ठीक है, किसी चालक में 3.2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है प्रति सेकंड। प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि एक सेकंड में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, आई बराबर क्या होता है, Q upon T, Q upon T, ठीक है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपसे पूछ रहा है, इसका मान दिया है 3.2, Q की जगह आप रख दो एन ई, Q की जगह आप क्या रख दोगे, एन ई, टी की जगह एक सेकेंड, तो यहां से एन इजकल टू क्या मिल जाएगा आपको, 3.2 बटे नीचे ई, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा, दो गुणे दस की घात उन्नीस। देखो सॉल्व करोगे तो एन इजकल टू तीन दशमलव दो बटे ई, ई का मान कितना होता है, एक दशमलव छः गुणे दस घात माइनस उन्नीस, सोलह एक के सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। एक एक पे दशमलव दशमलव अपने आप हट जाएगा, और टेन की पावर माइनस उन्नीस है तो ऊपर जाएगा टेन की पावर प्लस उन्नीस। तो ये ऑप्शन है कहीं, ऑप्शन नंबर जो है वन यहाँ पे आपका सही हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, वैद्युत धारा घनत्व जे तथा अपवाह वेग में संबंध है। तो जे बराबर होता है, जे इजकल टू होता है I upon A, I equal to क्या होता है N E A V D, और ए, तो ए से ये कैंसिल हो गया, मिला क्या एन ई ए नहीं है, ये कैंसिल हो गया, एन ई वी डी, ठीक है। तो जे बराबर N E V D, option number one is correct, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी, एक बेलनाकार, एक बेलनाकार चालक की प्रतिरोधकता एवं विशिष्ट चालकता का मान निर्भर करता है। तो ये निर्भर करता है बच्चों तापक्रम पे। किस पर निर्भर करता है? तापक्रम पे। और हाँ, जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। वीडियो पसंद आ रहा, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, यदि एक इलेक्ट्रॉन का अपवाह वेग यानी कि, एक सेकंड बच्चों ज्यादा आगे आगे हम, ठीक, यदि एक इलेक्ट्रॉन का अपवाह वेग वीडी है तथा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई हो तो निम्नलिखित में से कौन सा ओम के नियम का पालन करता है? पूछ रहा है इनमें से ओम के नियम का पालन कौन करता है, ठीक है। तो जो ओम के नियम का आपका पालन करता है बीडी प्रोपोर्शनल ई, यानी कि जितना वैद्युत क्षेत्र होगा, ठीक है, वीडी का मान उतना ही ज्यादा आएगा, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, हाँ ठीक है, यही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी नंबर, ठीक है, थर्टी वन क्वेश्चन नंबर है, थर्टी वन, थर्टी नंबर नहीं है, क्वेश्चन नंबर है। इसमें है पचास ओम के प्रतिरोध, ठीक है, पचास ओम प्रतिरोध के धात्विक तार को खींचकर उसकी लंबाई दो गुनी कर दी जा रही है, तो उसका नया प्रतिरोध होगा। तो नया प्रतिरोध कितना हो जाएगा, हमने बताया एन स्क्वायर गुना बढ़ जाएगा, एन स्क्वायर गुणे आर, आर का मान कितना है पचास, एन का मान कितना किया जा रहा दो गुना, तो टू की पावर टू, टू की पावर टू का मतलब फोर इंटू फिफ्टी, कितना हो गया पचास चौका दो सौ ओम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, यानी कौन सा सही हो गया, ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, गतिमान आवेश या गतिशील आवेश उत्पन्न करता है, ठीक है, गतिशील आवेश उत्पन्न करता है। तो हमने आपको बताया है कि अगर आपका कोई चार्ज मूव कर रहा है तो सबसे पहले तो इलेक्ट्रिक फील्ड, चार्ज है तो चार्ज अगर चाहे मूव कर रहा हो या ना कर रहा हो, इलेक्ट्रिक फील्ड तो जनरेट ही जनरेट होगा। दूसरा, अगर मूव करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो आपका चुंबकीय क्षेत्र भी मिलना चालू। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही, वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र, दोनों ऑप्शन नंबर थर्ड राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया जा सकता है, तो एक चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न किया जा सकता है, केवल गतिमान आवेश द्वारा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है केवल बदलते वैद्युत क्षेत्र द्वारा, ठीक है। अगला है फर्स्ट एवं सेकंड दोनों, तीसरा चौथा इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो हमने आपको बताया है कि अगर आपका आवेश यानी कि चार्ज ये मूव कर रहा हो, ठीक है, तो आपका क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड यानी कि बी जनरेट होगा। दूसरी बात, अगर हम वैद्युत क्षेत्र यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज करें, इसको बार बार क्या करें, चेंज करते रहें, तो भी आपका ये जनरेट होगा। तो इसके अकॉर्डिंग आपका कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि फर्स्ट एवं सेकंड दोनों के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है वेबर बटे मीटर स्क्वायर। क्या है, वेबर बटे मीटर स्क्वायर, ठीक है।
ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन पे। एम द्रव्यमान का एक कण, ठीक है, क्वेश्चन है देखिए, एम द्रव्यमान का एक कण जिस पर क्यू आवेश है, ठीक है, इस पर आवेश कितना है, क्यू है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत वी वेग से प्रवेश करता, इसके पथ की त्रिज्या होगी। तो इसके पथ की जो त्रिज्या होगी, मैंने आपको बताया था कि कोई भी किरण, सॉरी, कोई भी आपका आवेश अगर चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है तो चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा उस पर एक बल लगेगा, F equal to Q V V लगेगा, और उस अगर लंबवत प्रवेश करता है तो उसकी पथ क्या हो जाती है, वृत्ताकार, और वृत्ताकार मार्ग में घूमने के लिए इसको चाहिए एक अपकेंद्र बल एम बी स्क्वायर बटे आर, एम बी स्क्वायर बटे आर, ठीक है। ये दोनों आपस में समीकरण नंबर एक और दो दोनों को बराबर करो, दोनों बराबर होंगे तभी वो वृत्तीय गति करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा, ठीक है। तो दोनों को बराबर करो, आपको त्रिज्या मिल जाएगी एम बी स्क्वायर बटे आर बराबर क्यू वी वी. तो एक बी से एक बी कैंसिल हो गया, तो आर इक्वल टू आ गया M B upon Q V. Option number four is correct, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number thirty seven. Question number thirty seven है बच्चों, किसी समान चुंबकीय क्षेत्र में एक इलेक्ट्रॉन क्षेत्र के दिशा के लंबवत प्रवेश करता है, इलेक्ट्रॉन का पथ होगा, बिना सोचे समझे बोलो वृत्ताकार, ठीक है, लंबवत प्रवेश कर रहा तो वृत्ताकार, ठीक है, ठीक। और अगर किसी कोण पर प्रवेश करता है तो हेलिक्स, यानी कि छल्ले के रूप में, रिंग, नहीं नहीं रिंग नहीं बनेगा, स्प्रिंग, स्प्रिंग, ठीक है, हेलिक्स, स्प्रिंग, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, स्प्रिंग। चलिए नेक्स्ट थर्टी एट, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है, तो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक होता है, इसमें देखो आंसर भी लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें देखो आंसर भी लिखा हुआ है बच्चों। चलिए कोई बात नहीं, एम्पियर मीटर स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं next question, question number thirty nine. Thirty nine देखिए आपके चैप्टर नंबर फाइव का क्वेश्चन है, कहाँ का, चैप्टर नंबर फाइव का।
वह पदार्थ जो किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में क्षीण चुंबकित हो जाता है, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में, क्षीण का मतलब होता है अल्प मात्रा में, और विपरीत दिशा में चुंबकित होने वाला कौन सा पदार्थ है आपका? प्रतिचुंबकीय। कौन सा है बच्चों? प्रतिचुंबकीय पदार्थ। देखिए ये 2019 में पूछा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डोमेन किस पदार्थ में बनते हैं? तो डोमेन आपके किस में बनते हैं? तो हमने आपको बताया था, हालांकि एक्सप्लेनेशन डोमेनों का करना नहीं है, लेकिन आपको मैंने बताया था कि डोमेन आपके बनते हैं लौह चुंबकीय पदार्थों में। कहां बनते हैं? लौह चुंबकीय पदार्थों में। देखो यहां भी आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए भाई आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, फोर्टी नहीं फोर्टी वन, फोर्टी तो हो चुका ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी दो बार, चलो कोई दिक्कत नहीं। हाँ क्वेश्चन देखो, पृथ्वी के चुंबकीय, ठीक है, ध्रुवों पर नति कोण का मान होगा। तो हम बताए थे आपको कि ध्रुवों पर नति कोण का जो मान होता है, ठीक है, वो 90 डिग्री होता है, ठीक है। कितना होता है? 90 डिग्री होता है। यहाँ आंसर लिखा था, इसको हम रंग दिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 41, वह कौन सा चुंबकीय पदार्थ है जो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के दिशा का विरोध करता है? बोलो। क्वेश्चन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, देखो तरीका थोड़ा सा चेंज है, तरीका थोड़ा सा चेंज है बच्चों। चुंबकीय क्षेत्र का विरोध कौन करेगा? जो चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में चुंबकित होगा, यानी कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ। कौन सा? प्रतिचुंबकीय पदार्थ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, ठीक है, तो आपके क्वेश्चन हो गए कंप्लीट। टोटल कितने क्वेश्चन थे? टोटल क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन थे आपके 43। तो सारे क्वेश्चन हो चुके, ठीक है। तो जितने बच्चे वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, ठीक है, शेयर, और अगर आप चैनल पर नए हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और दो बज के पंद्रह मिनट पे जो अनअकैडमी पे आपकी लाइव क्लास होती है उसे भी आप अटेंड करा करो, ठीक है, उसे भी, उस क्लास को भी आप क्या किया करो, ज्वाइन कर लिया करो। वहां पर भी आपके काफी कुछ चीजें, यानी कि वहां पे आपको part-2 पढ़ाया जा रहा है, ठीक है।
ओके, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाय बच्चों।